नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CP Smart Classes में। दोस्तों, ब्रेकिंग न्यूज आ रही है, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती से संबंधित ब्रेकिंग न्यूज आ रही है। संशोधन पर आदेश जारी हो गया है। अब जो भी छात्र थे संशोधन के चक्कर में परेशान थे, उन सभी की समस्याओं का हल हो गया है। तो आइए आदेश आपको दिखाते हैं, उसमें क्या लिखा है उसके बारे में चर्चा करते हैं। दोस्तों ये देखिए, यहाँ पे पत्र आ चुका है। रेणुका कुमार अपर मुख्य सचिव उत्तर प्रदेश शासन की तरफ से पत्र आ चुका है। समस्त जिलाधिकारियों को निदेशक बेसिक शिक्षा उत्तर प्रदेश लखनऊ, महानिदेशक स्कूल शिक्षा उत्तर प्रदेश लखनऊ, समस्त बेसिक शिक्षा अधिकारी उत्तर प्रदेश। तो ये पत्र जारी हो गया है। आज 4 दिसंबर का पत्र है, आप यहाँ पे डेट देख सकते हैं। लिखा है, परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में उनहत्तर हज़ार रिक्त पदों के सापेक्ष अभ्यर्थियों के चयन नियुक्ति प्रक्रिया में अभिलेखों में विसंगति के संबंध में स्पष्टीकरण, यानी कि क्लैरिफिकेशन। तो इसमें ये लिखा हुआ है कि कौन-कौन से बिंदुओं पर इनको जो है, आ, जो है रिलैक्सेशन देना है और किस पर नहीं देना है। बिंदु संख्या 1 में लिखा है, हाई स्कूल इंटर स्नातक प्रशिक्षण टीईटी के अंक पत्र एवं प्रमाण पत्रों में अंकित अभ्यर्थी के नाम क्रमांक माता पिता के नाम में भिन्नता। तो अगर इस तरह से कोई भिन्नता आती है, नाम की मात्र वर्तनी मूल शैक्षिक अभिलेखों, अभिलेखों से भिन्न है, यानी कि स्पेलिंग की मिस्टेक अंकित की गई है, तो नियुक्ति पत्र इस शर्त के साथ दे दिया जाए कि वह अपने शैक्षिक अभिलेखों में 6 माह की समय सीमा के भीतर संशोधन कराकर जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी कार्यालय में अभिलेख जमा करेंगे। ये मैंने आपको पहले ही बता दिया गया था, बता दिया था कि मेरिट जहां प्रभावित नहीं होगी, छोटे मोटे फर्क पड़ते हैं नाम से, पिता का नाम, माता का नाम, ये सबसे कोई फर्क नहीं पड़ता, इससे आपकी नौकरी नहीं जाने वाली है। अब इसका आदेश आ चुका है। यहाँ पे देखिए लिखा है दूसरा कि माता और पिता का नाम आवेदन एवं प्रस्तुत अंक पत्र में अगर अलग अलग लिखा हुआ, आवेदन करते समय अलग है और यहाँ पे अलग है, तो वो स्वीकार नहीं किया जाएगा। हाँ, अगर रिप्लेस हो गया फादर के नेम पे की जगह पे माता का नाम हो गया, माता के नाम पे पिता का नाम हो गया, तो उसको सुधार किया जाएगा, सुधार किया जा सकता है और उसको स्वीकार कर लिया जाएगा। बिंदु संख्या 2 में पूर्णांकों और प्राप्तांकों के बारे में बताया गया है। अगर आपने मूल अंक पत्र के सापेक्ष प्राप्तांक कम भरा है, प्राप्त किए हुए अंक अगर आपने कम भरा है तो आपको ज्वाइनिंग दे दी जाएगी, लेकिन आपसे एक शपथ पत्र लिया जाएगा कि आप अधिक अंक के बेस पर उसका दावा नहीं करेंगे। नियुक्ति पत्र निर्गत कर दिया जाएगा आपको, लेकिन मेरिट परिवर्तन की मांग आप नहीं करेंगे। प्राप्तांक कम भरा गया है, इसको ध्यान दीजिए, पहला पॉइंट है ये।
और दूसरा पॉइंट है, पूर्णांक अधिक भरा गया है, पूर्णांक आपने अधिक भर दिया है। परीक्षा केवल 500 नंबरों की थी और आपने 550 भर दिया है, उदाहरण समझिए, तो आपका प्रतिशत अपने आप कम हो जाएगा। ये गलती आपने की है। परीक्षा जब 500 अंकों की दी है आपने तो 550 नहीं भरना था, लेकिन आपका चयन हो गया है तो ये भी आपका मान्य है, ये एक्सेप्टेड है। लेकिन आप इसमें भी मांग नहीं कर सकते कि आप मुझे मे, मेरी मेरिट परिवर्तित कर दी जाए। थर्ड नंबर बातें हैं, इसे अभ्यर्थी जो आवेदन पत्र में शैक्षिक अर्हता में प्राप्त वास्तविक अंक से अधिक प्राप्तांक भरे हैं। 500 नंबर की इंटरमीडिएट की परीक्षा हुई है, इसमें आपको तीन सौ बासठ नंबर मिले हैं, लेकिन आपने फॉर्म भरते समय तीन सौ तिरसठ भर दिया, तीन सौ तिहत्तर भर दिया, यानी कि इससे ज़्यादा भर दिया तो आपका आवेदन निरस्त कर दिया जाएगा, आपको नौकरी नहीं मिलेगी। सीधा सीधा लिखा हुआ है यहाँ पे। इसके बाद आगे लिखा हुआ है कि शैक्षिक अर्हता में पूर्णांक को वास्तविक पूर्णांक से कम भरे हैं। 500 नंबर की इंटरमीडिएट परीक्षा है, आपने केवल 450 अंक भरे हैं, तब इस केस में क्या होगा? तो इसमें लिखा है कि संबंध में उल्लेखित है, चूंकि मेरिट अभ्यर्थी द्वारा अंकित प्राप्तांक के आधार पर निर्धारित होता है, तो इसमें भी आपको आपका माननीय उच्च न्यायालय के आदेश 18/11/2020 द्वारा पूर्व में प्रकाशित की गई मेरिट के आधार पर नियुक्ति की प्रक्रिया पूर्ण करने के निर्देश दिए गए हैं। उक्त के आलोक में चयन सूची मेरिट लिस्ट के किसी प्रकार का परिवर्तन किया जाना उचित नहीं है, इस कारण आपका चयन निरस्त कर दिया जाएगा। यानी कि चार तरीके हैं यहाँ पे जिसमें आपने लाभ लिया है वो आपका दोनों निरस्त हो रहे हैं। जहाँ आपका नुकसान हो रहा है, यहाँ आपका नुकसान हो रहा है, यहाँ आपका नुकसान हो रहा है, तो ये दोनों मान्य हैं। आप इंटरमीडिएट में पाए थे पा तीन सौ नंबर, आपने गलती से भर दिया दो सौ अट्ठानवे, यानी कि तीन सौ से कम भरा, लेकिन आप चयनित हैं तो आप सुरक्षित हैं। इंटरमीडिएट परीक्षा आपकी 500 नंबर की थी, उदाहरण मैं दे रहा हूँ, आपने 550 भर दिया गलती से, तब भी आप सुरक्षित हैं क्योंकि यहाँ भी आपका मेरिट नुकसान हो रहा है। लेकिन इन दो केस में देख लीजिए, यहाँ पे आपने ज़्यादा नंबर भर दिए, 360 नंबर पाए थे, बासठ भर दिए, तो आपका चयन निरस्त। और यहाँ पर 500 नंबर की पूरी परीक्षा थी, आपने भरा 450, यानी कि आप यहाँ पे चीटिंग कर रहे हैं, यहाँ पे आपका आवेदन निरस्त। आगे बात करते हैं, आगे देखिए यहाँ पर जो चीज़ें दी गई हैं वो भी बहुत ज़रूरी हैं आपके लिए। और जो यहाँ पे दिया गया है कि आपको यहाँ पे देखिए कोचीन विश्वविद्यालय वाला कुछ केस दिया गया है, तो जाति का इसमें स्टेटस लिखा गया है कि यह स्वीकार किया किसी महिला का दूसरी शादी, दूसरी जाति में शादी कर लेने मात्र से उसकी जाति का स्टेटस नहीं बदल जाएगा, बल्कि जिस जाति में उसने जन्म लिया है वही मानी जाएगी, इसलिए पिता पक्ष का सर्टिफिकेट लगाया जाएगा। कोई लड़की अगर एससी कैटेगरी की है या ओबीसी कैटेगरी की है, उसने जनरल कैटेगरी से शादी कर ली है, या उल्टा ले लेते हैं, जनरल कैटेगरी की लड़की है, एससी कैटेगरी के लड़के से शादी कर ली है कोई, तो इसको यहाँ का आरक्षण नहीं मिलेगा, इसको जनरल से ही फाइट करना पड़ेगा, ये यहाँ पर लिखा हुआ है। निवास प्रमाण पत्र के बारे में लिखा है, मैं पहले भी आपको कई बार बता चुका हूँ कि दूसरे राज्य की महिलाएँ जो हैं यहाँ पर शादी करके आई हैं जो यूपी में, उनके लिए ये नियम लगाया गया है कि निवास प्रमाण पत्र अपने पिता के तरफ का ही होना चाहिए, इससे यही वेरीफाई किया जाता है। बनारस की कोई महिला है जिसकी शादी इलाहाबाद में हो गई है तो उसको भी बनारस का सर्टिफिकेट लगाना पड़ेगा। यूपी की कोई महिला है जिसकी शादी राजस्थान में हो गई है तो वो भी यूपी का सर्टिफिकेट लगाना पड़ेगा। बिहार की कोई महिला है यूपी में शादी करके आई है तो उसको बिहार का सर्टिफिकेट लगाना पड़ेगा और इसी बेस पर उसको सिलेक्शन में बेनिफिट मिलेगा या नहीं मिलेगा, यह चीज़ डिसाइड होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं, सब चीज़ समझते जाइएगा ध्यान से। एनओसी के बारे में लिखा है, अभ्यर्थी जो शिक्षा विभाग से पूर्व में सहायक अध्यापक पद पर कार्यरत हो उसी विभाग में समकक्ष पद के लिए कार्यमुक्त नहीं किया जाएगा, क्योंकि शिक्षकों को अंतर्जनपदीय स्थानांतरण की सुविधा अनुमान्य है। बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जो अड़सठ हज़ार पाँच सौ में चयनित हैं और उनहत्तर हज़ार में भी भर दिए हैं कि हमारा जिला बदल जाएगा और गृह जनपद हमको मिल जाएगा, तो उनको यहाँ पे ज्वाइनिंग नहीं दी जाएगी। अड़सठ हज़ार पाँच सौ में ही वो नौकरी करेंगे क्योंकि उनकी एनओसी मान्य नहीं। अगर उनको एनओसी वहाँ से मिल भी गई है तो भी मान्य नहीं होगी। ऐसे अभ्यर्थी जो अन्य विभाग में कार्यरत हैं उन्हें नियुक्ति पत्र प्रदान कर दिया जाए तथा उन्हें मूल विभाग में कार्य मुक्त कर उन्हें कार्यभार ग्रहण करने के तीन माह का समय दिया जाए। जो दूसरे विभाग में कार्यरत हैं, शिक्षा विभाग को छोड़कर किसी अन्य विभाग में कार्यरत हैं, वो वहाँ से अपने एनओसी लेके आए हैं तो उनको नियुक्ति पत्र दिया जाएगा और उनको ज्वाइनिंग दी जाएगी। आगे बात करते हैं सीबीएसई और आईसीएसई के द्वारा निर्गत हाई स्कूल इंटरमीडिएट के अंक पत्र के। इसमें देखिए बोर्ड में दिया गया है अभ्यर्थियों का बेस्ट जीरो फाइव विषय के अंकों के आधार पर औसत निर्धारित किया जाएगा। तो वहाँ पर इंटरमीडिएट में यूपी बोर्ड में पाँच विषय होते हैं, बाकी में छः विषय या सात विषय जहाँ पर होते हैं, तो छः या सात विषय में जो सबसे अच्छे नंबर जिन पाँच विषयों में पाया गया होगा उसी के औसत पे यहाँ पर मेरिट का निर्धारण किया जाएगा। ये क्लियर कर दिया गया है। अंक पत्र मूल प्रमाण पत्र के खो जाने की दशा में यदि तीन माह के अंदर अंक पत्र प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने में असफल होते हैं तो चयन निरस्त कर दिया जाएगा। ठीक है, काउंसलिंग करवाने गए, किसी का डॉक्यूमेंट जो है खो गया है तो आप वहाँ पे एक अपना एफिडेविट दे दीजिए कि तीन महीने में आप अपने डॉक्यूमेंट दोबारा बनवा कर लाकर यहाँ पे सबमिट करेंगे, तब तो आपको नियुक्ति पत्र दे दिया जाएगा, अन्यथा आपका निरस्त कर दिया जाएगा। आगे इसमें लिखा है कि उप दिव्यांग प्रमाण पत्र के संबंध में लिखा है, यह निर्णय लिया गया है कि संदिग्ध दिव्यांग प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने वाले अभ्यर्थियों की जांच अनिवार्य रूप से एक माह के अंदर जिला चिकित्सा बोर्ड से कराने के पश्चात प्रमाण पत्र सत्य पाए जाने पर नियुक्ति पत्र निर्गत किया जाए। एक महीने के अंदर आपको जो है जांच करवानी है। यहाँ पे पुरुष के स्थान पर पुरुष, महिला के स्थान पर महिला अंकित कर दिया है बहुत सारे लोगों ने कि ऐसे चयनित अभ्यर्थियों जिनके द्वारा पुरुष महिला की गलत श्रेणी अंकित की गई है का चयन निरस्त कर दिया जाए। ये बहुत ही बड़ा दुखद होगा उन छात्रों के लिए जिन्होंने गलती से मेल की जगह फीमेल, फीमेल की जगह मेल भर दिया है। शिक्षा मित्र के प्रकरण में लिखा गया है, यहाँ पर काफ़ी चीज़ें लिखी गई हैं, इसको ध्यान दीजिएगा। केस टू केस बेसिस पे यहाँ पे निर्णय लिया गया है। दस वर्ष से कम अनुभव होने वाले संबंधित प्रकरण में महानिदेशक स्कूल शिक्षा उत्तर प्रदेश सचिव बेसिक शिक्षा परिषद द्वारा परीक्षोपरांत विस्तृत प्रस्ताव शासन को उपलब्ध कराया जाए, जिस पर शासन द्वारा प्रत्यक्ष निर्णय लिया जाएगा। यहाँ पे कुछ ज़्यादा बात नहीं लिखी गई है। और किसी ने अगर व्यक्तिगत स्नातक किया है तो उसको काउंसलिंग का अवसर प्रदान किया जाएगा। विशेष आरक्षण के बारे में यहाँ पे लिखा है, विशेष आरक्षण का लाभ है प्राप्त कर चयनित हुए हैं किंतु विशेष आरक्षण के नहीं हैं तथा अथवा उनके द्वारा उस श्रेणी के प्रमाण पत्र प्रस्तुत नहीं किया गया का चयन निरस्त कर दिया जाएगा। विशेष आरक्षण मतलब क्या? स्वतंत्रता संग्राम सेनानी का आपने सर्टिफिकेट लगा दिया लेकिन आप वहाँ के हैं नहीं, आपका चयन हो गया तो आपका चयन निरस्त कर दिया जाएगा। इसी तरह का कोई भी आरक्षण आपने लगाया है और वो चीज़ आप नहीं सर्टिफिकेट दे पाते हैं या आप वहाँ के नहीं मिलते हैं तो आपका चयन निरस्त कर दिया जाएगा। आपने किसी खिलाड़ी का सर्टिफिकेट लगा दिया नेशनल लेवल के या कुछ इस तरह का लगा दिया है तो मतलब एन केन प्रकार अगर आपने चयन लिया है तो आपका चयन अब निरस्त होना है। एक वर्ष में दो डिग्री होने के कारण केस टू केस बेसिस पर निर्णय लिया जाएगा और सीजीपीए के आधार पर गुणांक निकाला जाएगा। तो ये गुणांक तो खैर इसकी बात हो गई है। और यहाँ पे और भी कई चीज़ें हैं। स्वामी विवेकानंद सुभारती विश्वविद्यालय से करा लिया गया है अगर आपने कुछ अंक तालिका की उपाधि, तो इसमें साफ साफ देखिए लिखा हुआ कि स्नातक दूरस्थ विधि से सुभारती विश्वविद्यालय से किया जाने के कारण तो आपकी सत्यापित है वो, समझ लीजिए आपकी अगर आपने सत्यापित करवा लिया है तो सत्यापित है। टीटी सीटेट के अंक पत्र के बारे में बताया गया है यहाँ पे।
तो संशोधन के आधार पर कार्रवाई की जाएगी। टेट के अंकों की भिन्नता होने पर स्वीकार नहीं किया जाएगा। यदि अभ्यर्थी सीटेट ओबीसी कैटेगरी में उत्तीर्ण किंतु केंद्र सरकार के प्रारूप पर जाति प्रमाण पत्र निर्गत न हो तो अभ्यर्थी का सीटेट जिस आरक्षित श्रेणी में किया गया है, यदि प्रदेश में आरक्षित श्रेणी के अंतर्गत नहीं है तो निरस्त कर दिया जाएगा। ये ओबीसी कैंडिडेट के लिए यहाँ पे दिक्कत हो जाएगी। जन्मतिथि में भिन्नता है तो इसके लिए बोला गया है कि अंकित जन्मतिथि से भिन्न जन्मतिथि अंकित की गई है, किंतु मूल अभिलेखों में अंकित जन्मतिथि के आधार पर अभ्यर्थी over age under age under age नहीं है तो उसका चयन निरस्त ना किया जाए। तो अगर आपने अपनी गलत डेट ऑफ बर्थ भर दी है तो आपको चिंता नहीं करनी है, क्योंकि आपका अगर एक दिन आगे या एक दिन पीछे या कुछ आगे पीछे होता है तो अगर आपका जो इसमें डेट ऑफ बर्थ दी गई है, अगर आप ओवर एज नहीं हो रहे, अंडर एज नहीं हो रहे, तो आपका निरस्त नहीं किया जाएगा। स्नातक या अन्य शैक्षिक योग्यता के अभिलेख में सत्यापन व्यक्तिगत अंकित नहीं है तो दोनों अंकित हैं, नहीं अथवा दोनों अंकित हैं, तो इसमें निर्णय लिया गया कि अभ्यर्थी के नियुक्ति पत्र निर्गत कर दिया जाए, किंतु शैक्षिक अभिलेख में संस्थागत अथवा व्यक्तिगत अंकित नहीं है अथवा दोनों अंकित हैं कि पुष्टि निर्गमन संस्था से करा ली जाए, तो ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। प्रोविजनल सर्टिफिकेट तो ये भी तीन माह का समय दिया जा रहा है, इसके लिए भी। मूल वर्ग श्रेणी में त्रुटि करते हुए किसी अन्य वर्ग श्रेणी में चयनित हो गए हैं तो इनका निरस्त कर दिया जाएगा। भैया अगर आपने जनरल हैं और ओबीसी भर दिए हैं, ओबीसी हैं, एससी भर दिए हैं, तो आपका ये निरस्त हो जाएगा। पॉइंट नंबर उन्नीस निरस्त है आपका आवेदन। पता परिवर्तन के संबंध में तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, क्लियर है आपका। आपने पता गलत भर दिया या कुछ गलत कर दिया तो इसमें कोई दिक्कत नहीं। शिक्षा मित्रों की श्रेणी अंकित नहीं किए जाने के कारण उनसठ शिक्षा मित्र चयनित हो गए हैं जो अपनी श्रेणी ही नहीं उसमें डाले हैं। एक सौ अड़सठ शिक्षा मित्रों द्वारा शिक्षा मित्रों की श्रेणी अंकित नहीं की गई है के संबंध में विस्तृत जानकारी दी गई है, उसकी बेस पे किया जाएगा। तो ये उनसठ जो शिक्षा मित्र थे, शिक्षा मित्र की श्रेणी नहीं भरे थे, उनको तो नियुक्ति पत्र दे दिया जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों ये थी सारी चीज़ें जिस पे हमको चर्चा करनी थी और एक एक चीज़ आपको बता दी। अगर आपको अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ। धन्यवाद।